बहुत सारे छात्र ऐसे होते हैं जो या तो मैट्रिक इंटर का एक्जाम देने वाले होते हैं या फिर जिन्होंने मैट्रिक इंटर का एक्जाम दे दिया हैं ऐसे बच्चे कोई ने कोई परिशानी को ले करके टेंशन में रहते हैं किसी को अपने माक्सित में सुधार करना है किसी का नाम गलत हो गया है, किसी के माता-पिदा का नाम गलत हो गया है, तो किसी का जनमती थी या फिर category गलत हो गया है, कोई अपना extreme change करवाना चाहता है, तो कोई अपना subject change करवाना चाहता है, किसी का registration चूड़ गया है, तो किसी का exam form चूड़ गया है, तो आखिर ये समस्या आती क्यों है इसके पीछे कारण क्या है कारण यह है कि समय से बोड दवारा जो डेट निकाला जाता है उसकी जानकारी बच्चों को नहीं मिल पाती जैसे जब सुधार का डेट निकाला पाते जब रेइस्ट्रेशन का डेट निकाला पाते जब रेइस्ट्रेशन का डेट नि चात्रों के लिए सभी चीजों का डेट एक ही बार खोशित कर दिया है, यानि कब कौन सा काम होगा या सब कुछ अब पहले से ही किलियर हो चुका है, मतलब की dummy registration card कब आएगा, सुधार कब से कब तक होगा, subject chain कब से कब तक होगा, original registration card कब आएगा, exam form कब से कब तक भर जाएग और sent up exam कब से कब तक होगा, सब कुछ का date पहले ही घोशित कर दिया गया है, तो इस वीडियो में मैं आपको सारी चीजों के date के साथ साथ, तीन ऐसी बाते बताने वाला हूं, जिनका ध्यान, metric और इंटर के छात्रों को रखना बेहत जरूरी है, और अगर आपने इन तीन ब दोड़ना पड़ता है, छेत्रिये, कार्याले दोड़ना पड़ता है, तो अब मैं आपको बताता हूं कि metric इंटर 2024 का एकजाम देने वाले चात्रों के लिए कब कब और क्या क्या काम होगा, और आगे टेंसन से बचने के लिए किन तीन बातों का ध्यान रखना है, देखिए metric और इंटर 2024 के लिए registration तो पहले ही हो चुका है, जब आप 9th में थे तो metric 2024 का registration हुआ था, और इंटर वाले जब 11th में थे तो उनका इंटर 2024 के लिए registration हुआ था, तो 27 जुलाई 2023 को metric और इंटर 2024 के चात्रों के लिए सबसे पहले dummy registration card जारी किया जाएगा, और dummy registration card जारी करने क के साथ ही 27 जुलाई से लेकर के 10 अगस्त 2023 तक सुधार करने का date रखा जाएगा, अब इस वक्त आपको क्या करना है, कि ध्यान रखना है कि 27 जुलाई से लेकर 10 अगस्त के बीच तक आपको अपने dummy registration card को गौर से देख लेना है, अगर dummy registration card में सब सही है तो कुछ नहीं करना ह लेकिन अगर उसमें कहीं कोई गलती है, तो इस date के अंदर उसमें सुधार करवा लेना है, याद रखें कि यह सुधार, आपके अपने school या college से हो जाएगा, लेकिन अगर इस date के अंदर आपने सुधार नहीं करवाया, तो फिर यही सुधार करवाने के लिए आपको exam के बा पंजियन पत्र, और उसके ठीक दो दिन के बाद, यानि के 25 अगस्त 2023 से मैट्रिक और इंटर दोनों के लिए, 2024 के लिए exam form भरना शुरू कर दिया जाएगा, अब यहाँ पर ध्यान देना है, दूसरी बात पर, कि exam form भरने के शुरुआत होने से कुछी दिन पहले, छूटे ह प्रूवे बच्चों का registration date भी आता है, इसलिए अगर कोई छात्र 2024 के metric इंटर प्रिक्षा के लिए registration करवाने से चूग गए हैं, तो इस date के अंदर registration करवा सकते हैं, और 2024 के metric इंटर इंटर exam में शामिल हो सकते हैं, फिर exam form भरने का date खतम होने के बाद, 3 October को जारी किया जाए आदी में कोई गलती हो गया हो, तो सुधार करवा सकते हैं, dummy admit card में सुधार का काम जो चलेगा, उस 17 October 2023 तक चलेगा, यानि के 3 October से लेकर के 17 October 2023 तक dummy admit card में सुधार होगा, और ये सुधार भी होगा आपके अपने ही school से या फिर college से, इसके बाद school में होगा आपका आखरी exam, यानि के sent up exam, inter का sent up exam होगा 11 October से लेकर के 21 October 2023 तक, और metric का sent up exam होगा 16 November से लेकर के 25 November 2023 तक, अब यहाँ पर ध्यान देना है आपको तीसरी बात पर, कि sent up exam में आपको सामिल जरूर होना है, क्योंकि sent up exam में सामिल नहीं होने पर, आपको final exam जो की फरवरी में होता है, उसमें सामि होने से रोका जा सकता है, यहाँ तक कि आपका admit card भी, final admit card भी रोका जा सकता है, और यह बात विहार बोर्ड, notification निकाल कर खुद कह देता है, कि जो बच्चे sent up exam में सामिल ना हो, उनको admit card जारी ना किया जाए, और फिर इसके बाद 10 December 2023 को metric inter exam 2024 का routine जारी कर दिया जाएगा, औ उस काम को जरूर कर लेना है, ऐसे school या college में होने वाले हर एक काम की समय समय पर जानकारी आपको वीडियो बना कर अलग से दी जाती रहेगी, अगर आपके भी मन में कुई सवाल है तो वीडियो comment box में पूर सकते हैं, फिलहाल इस वीडियो के लिए अतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में